क्षारों के बीच की दूरी तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम होती है। मतलब ये जो नाइट्रोजन क्षार है इनके बीच की दूरी या इनके बीच की दूरी या इनके बीच की दूरी, किसी भी नाइट्रो दो नाइट्रोजन क्षारों के बीच की दूरी अगर हम मापते हैं तो कितनी बैठती है? तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम बैठती है। और एक लूप की लंबाई कितनी होती है? चौंतीस एंगस्ट्रॉम होती है। एक लूप मतलब ये कितनी लंबाई होती है? चौंतीस एंगस्ट्रॉम होती है। ये बात की हमने किसके बारे में? डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल के बारे में या फिर वाटसन और क्रिक के द्विकुंडलित मॉडल के बारे में।
जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कक्षा बारह के अध्याय छः वंशागति का आणविक आधार। हम पार्ट नंबर एक और पार्ट दो में पढ़ चुके हैं कि न्यूक्लिक अम्ल क्या है, डीएनए आरएनए क्या है और इनके कंपोनेंट क्या हैं और डीएनए की प्रतिकृति के बारे में। आज हम बात करने वाले हैं कक्षा बारह के अध्याय छः वंशागति का आणविक आधार पार्ट तीन के बारे में, जिसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल, जिसको प्रस्तुत किया था जेम्स वाटसन तथा फ्रांसिस क्रिक ने सन उन्नीस सौ तिरपन में। और डीएनए के द्विकुंडलित मॉडल के आधार पर उन्होंने निम्नलिखित परिकल्पनाएँ दी थी। हम बात करते हैं डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल। द्वि मतलब दो और कुंडलित मतलब कुंडली, मतलब ये द्विकुंडल में पाया जाता है। इसको सन उन्नीस सौ तिरपन में प्रस्तुत किया था जेम्स वाटसन तथा फ्रांसिस क्रिक ने। इसको हम वाटसन और क्रिक का द्विकुंडलित मॉडल भी कहते हैं। डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल सन उन्नीस सौ तिरपन में जेम्स वाटसन तथा फ्रांसिस क्रिक ने प्रस्तुत किया था। इस मॉडल के आधार पर इन्होंने निम्नलिखित परिकल्पनाएँ दी थी। सबसे पहली इनकी परिकल्पना थी कि जो डीएनए होता है, डीएनए दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड, डीएनए दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है। जो डीएनए है उसमें दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड संरचनाएँ होती हैं, जिसमें एक रज्जु ये हो गई, एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड ये हो गया यहाँ से, और एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड ये हो गया। तो ये दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है, एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड ये और दूसरा पॉलीन्यूक्लियोटाइड ये। अब दूसरी परिकल्पना थी इनकी, जो डीएनए है वो डीएनए कोशिका के अंदर, डीएनए जब कोशिका के अंदर होता है तो वह कुंडलित अवस्था में पाया जाता है। कुंडलित अवस्था मतलब ये हो गई हिस्टोन प्रोटीन, और इसके ऊपर इस तरीके से डीएनए लिपटा हुआ होता है, जो कि हम आगे डीएनए पैकेजिंग पढ़ेंगे। डीएनए की जो पैकेजिंग है उसमें पढ़ेंगे कि डीएनए कैसे पैक होता है कोशिका के अंदर। तो इस अवस्था में पाया जाता है, कुंडलित अवस्था में पाया जाता है डीएनए किसके अंदर, कोशिका के अंदर। दूसरी परिकल्पना थी इनकी। अब इनकी तीसरी परिकल्पना क्या थी, डीएनए में जो नाइट्रोजन क्षार हैं, नाइट्रोजन क्षार हैं हमेशा ए से टी जुड़ेगा या टी से ए जुड़ेगा, डबल बॉन्ड द्वारा, दो हाइड्रोजन बंध द्वारा, और सी से जी जुड़ेगा या जी से सी जुड़ेगा, त्रि हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा। तो तीसरी परिकल्पना क्या थी इनकी कि डीएनए के जो नाइट्रोजन क्षार हैं हमेशा ए से टी जुड़ेगा या टी से ए जुड़ेगा, या फिर सी से जी जुड़ेगा या जी से सी जुड़ेगा। ये परिकल्पना थी इनकी तीसरी परिकल्पना। ऐसा नहीं हो सकता कि तुम जी और टी को जोड़ दो, नहीं जुड़ेंगे, केवल ए टी से जुड़ेगा या टी ए से जुड़ेगा, सी जी से जुड़ेगा और जी सी से जुड़ेगा। अब इनकी चौथी परिकल्पना थी दो रज्जुओं के बीच का व्यास 20 एंगस्ट्रॉम होता है। दो रज्जुओं के बीच का व्यास का मतलब है कि ये मैंने बना लिया कुंडलित डीएनए, ये बना लिया मैंने कुंडलित डीएनए। अब ये कह रहा है कि दो रज्जु, एक रज्जु इसकी ये वाली है और एक रज्जु ये वाली है, मतलब ये को एक ये एक रज्जु ये हो गई, एक रज्जु ये हो गई, नीचे तक आ रही है एक रज्जु, दोनों दो रज्जु हैं ये। अब इन दोनों रज्जुओं की जो बीच की दूरी है, यानी कि इन दोनों की रज्जुओं का व्यास है, वो व्यास कितना है, 20 एंगस्ट्रॉम है। 20 एंगस्ट्रॉम ऊपर है और 20 एंगस्ट्रॉम ही नीचे होगा।
दो रज्जुओं के बीच का जो व्यास है वो कितना होता है? बीस एंगस्ट्रॉम होता है। इधर भी बीस बीस एंगस्ट्रॉम और इधर भी बीस एंगस्ट्रॉम। अब इनकी पांचवी परिकल्पना थी दो नाइट्रोजन क्षारों के बीच की दूरी 3.4 एंगस्ट्रॉम होती है। 3.4 एंगस्ट्रॉम दो नाइट्रोजन क्षारों के बीच की दूरी होती है। ये जो नाइट्रोजन क्षार है, ये नाइट्रोजन क्षार हो गया, ये नाइट्रोजन क्षार हो गया, ये नाइट्रोजन क्षार हो गया। चाहे इनमें से हम किसी भी नाइट्रोजन क्षार को ले लें, सब के सब नाइट्रोजन क्षार के जो बीच की दूरी होगी वो कितनी होगी? 3.4 एंगस्ट्रॉम ही होगी। चाहे इसकी इन दोनों के बीच की दूरी दूरी माप लें, या इन दोनों के बीच की दूरी माप लें, या इन दोनों के बीच की दूरी माप लें, या इन दोनों के बीच की दूरी माप लें, सबकी बीच की दूरी कितनी होगी? 3.4 एंगस्ट्रॉम 3.4 एंगस्ट्रॉम ही होगी। इसके बाद इनकी जो छठवीं परिकल्पना थी वो थी एक लूप की लंबाई। एक लूप की जो लंबाई होती है वो होती है चौंतीस एंगस्ट्रॉम, थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम। एक लूप मतलब यहाँ से और यहाँ तक की लंबाई, यहाँ से और यहाँ तक की लंबाई, एक लूप लंबाई। जहाँ से ये कुंडली मारना शुरू करता है और जहाँ पर कुंडली मारना खत्म करता है, भाई यहाँ से इसने शुरू किया, यहाँ पे आके खत्म कर दिया, तो ये जो लूप है, इस दोनों लूप के बीच की दूरी कितनी होगी? चौंतीस एंगस्ट्रॉम। एक लूप की लंबाई कितनी होगी? चौंतीस एंगस्ट्रॉम। या फिर हम कह सकते हैं कि इस तरीके से उभरी हुई संरचना है, उभरी हुई संरचना है, उन दोनों के बीच की दूरी अगर बीच से मापें तो कितनी होती है? चौंतीस एंगस्ट्रॉम होती है। ये परिकल्पना परिकल्पनाएँ दी थी जेम्स वाटसन तथा फ्रांसिस क्रिक ने डीएनए के द्विकुंडलित मॉडल के अनुसार। एक बार हम फिर से इसका रिवीजन करते हैं। डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल सन उन्नीस सौ तिरपन में जेम्स वाटसन तथा फ्रांसिस क्रिक नामक वैज्ञानिक ने दिया था। इसको हम वाटसन तथा क्रिक का डीएनए द्विकुंडलित मॉडल भी बोलते हैं। सबसे पहली इनकी जो परिकल्पना थी, सबसे पहला इनका जो स्टेटमेंट था वो थी ये था कि डीएनए दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है। डीएनए के अंदर कितने न्यूक्लियोटाइड होते हैं? दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड नहीं, दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड होते हैं।
एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड और दूसरा पॉलीन्यूक्लियोटाइड। डीएनए के अंदर जो, सॉरी, कोशिका के अंदर जो डीएनए है वो किस अवस्था में पाया जाता है? कुंडलित अवस्था में पाया जाता है। इस अवस्था में डीएनए पाया जाता है किसके अंदर? कोशिका के अंदर। तीसरा इनका स्टेटमेंट था, डीएनए में नाइट्रोजन क्षार जो होते हैं हमेशा ए से टी जुड़ेगा या टी से ए जुड़ेगा, सी से जी जुड़ेगा या जी से सी जुड़ेगा। जो ए और टी के बीच जो बंध बनता है वो बनता है द्विहाइड्रोजन बंध, और सी और जी या फिर जी और सी के मध्य जो बंध बनता है वो बनता है त्रिहाइड्रोजन बंध। तो हमेशा याद रखना कि जी और टी कभी नहीं जुड़ सकते या सी और ए कभी भी नहीं जुड़ेंगे। ए टी जुड़ेगा, टी ए जुड़ेगा, सी जी जुड़ेगा, जी सी जुड़ेगा। इसके बाद इनकी चौथी परिकल्पना थी कि दो रज्जुओं के बीच का जो व्यास होता है, दो रज्जुए हैं, इनके जो बीच का व्यास है वो कितना है? 20 एंगस्ट्रॉम होता है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी और यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है? 20 एंगस्ट्रॉम होती है। इसके बाद इनकी पांचवी परिकल्पना थी, पांचवा स्टेटमेंट था, दो नाइट्रोजन क्षारों के बीच की दूरी 3.4 एंगस्ट्रॉम होती है। मतलब ये जो नाइट्रोजन क्षार है इनके बीच की दूरी या इनके बीच की दूरी या इनके बीच की दूरी, किसी भी नाइट्रो दो नाइट्रोजन क्षारों के बीच की दूरी अगर हम मापते तो कितनी बैठती है? 3.4 एंगस्ट्रॉम बैठती है। और एक लूप की लंबाई कितनी होती है? 34 एंगस्ट्रॉम होती है। एक लूप मतलब ये कितनी लंबाई होती है? 34 एंगस्ट्रॉम होती है। ये बात की हमने किसके बारे में? डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल के बारे में या फिर वाटसन और क्रिक के द्विकुंडलित मॉडल के बारे में।